इसको देख के बोल सकते हैं कि स्विट्जरलैंड india जैसा लगता है। <laughs>
ये चला रहा था बाइक, मैं थोड़ा चला रहा था। ये साले ने हरामखोर यहीं पे छीनी है मैंने इससे बाइक, फिर दर्द हो गई, दर्द के मारे हालत खराब हो गई।
तेरे चक्कर में हरामखोर मैं घर में थकनी भात छोड़ के आया हूँ।
बैठ गई, कैरी करते रहो। ऑसम, अमेजिंग, वंडरफुल लोकेशन यार, क्या क्या लोकेशन है ये। है कुछ भयंकर सी लोकेशन। यहाँ से नीचे जाके मुझे ऊपर जाना है। तेरे को उतार ही दूं?
टाइम हो गया है, ये लगे हुए हैं 4, जब 4 क्यों नहीं, 1 2 3 4 5, 5 ग्लास हैं ये।
वो नहीं दिखाऊंगा मैं, वो कटेगा। Good morning from Almora. अभी हम लोग हैं कसार देवी में और यहाँ पे सुबह का व्यू तो मैंने आपको दिखाई दिया था। अभी फ़िलहाल बादल वगैरह जो हैं वो हट गए हैं, सामने क्लियर हो गया है। सारी पैकिंग वगैरह हो गई है, बाइक हमने रेडी कर दी है, सामने खड़ी हुई है, सभी लोग रेडी हैं, सामान वगैरह भी लोड कर दिया है। और अभी तक मुझे यहाँ पे काफ़ी अच्छा लग रहा था, अब सामान लोड करने के बाद बहुत ही गर्मी महसूस हो रही है, इसलिए मैंने जैकेट अभी पहनी नहीं है। बाइक को कोल्ड स्टार्ट करना है और उसके बाद जैकेट वगैरह पहन के हम लोग यहाँ से निकल जाएंगे। आज का जो हमारा प्लान है वो है kausani जाने का। kausani में कोई कौशल ने फिर से दोबारा से कोई प्रॉपर्टी बताई है, देखो इस बार वो कैसी होती है। काइंड ऑफ वो जंगल में टेंट वगैरह लगा के वैसा कुछ है, तो एक बार जाएंगे और देखेंगे तभी समझ में आएगा। वैसे कोई भी प्रॉपर्टी एक फर्स्ट लुक में पता चल जाती है कि वो किस तरह की है। इंटीरियर से मुझे कोई खास लेना देना होता नहीं है, मुझे चाहिए होता है nature. रूम में सिर्फ दो चीज़ें चाहिए होती है, एक बेड और एक टॉयलेट, जिसमें स्मेल ना हो और मॉइस्चर ना हो। All set for the new day. अभी यहाँ से हम लोग जाएंगे kausani का, जो मैंने ऑलरेडी बता दिया, लेकिन होटल से निकलने से पहले मैंने आज ब्रेकफास्ट नहीं किया है। करण ने और मनी ने कर लिया था, क्योंकि ये लोग सुबह जल्दी उठने वाले लोग हैं। करण 6:30 बजे उठ गया था, मनी भी 6:30-7 बजे उठ गया था। मैं थोड़ा सा लेट उठा था क्योंकि मुझे आदत पड़ी हुई है 9-10 बजे उठने की। मनी को छोड़ के कोई भी नहाया नहीं है, मैं भी नहीं नहाया हूँ। अब यहाँ से आगे kausani जाएंगे तो गंदे वैसे भी होना ही है, बट ब्रेकफास्ट के लिए रुकना पड़ेगा। तो यहाँ पे एक जगह है, अभी आपको दिखाता हूँ, बहुत अच्छी। एक्चुअली फास्ट फूड है और कुछ खास भी नहीं है, बट हाँ लोकेशन बहुत प्यारी है, तो उस लोकेशन पर रुक के कुछ खाने में एक अलग ही फील आता है। एक ये भी रीज़न है जिसकी वजह से शायद मैंने ब्रेकफास्ट नहीं किया है। <laughs> मैं वहीं जाके खाऊंगा। नज़ारे ही नज़ारे हैं, नज़ारे ही नज़ारे। कल रात को भी जब मैं आया था तो बड़ा अच्छा मौसम हो रहा था, बड़ा अच्छा नज़ारा हो रहा था, बादलों के बीच में से बहुत अच्छी लाइट आ रही थी। ये देखो, वाह।
इसको देख के बोल सकते हैं कि स्विट्जरलैंड india जैसा लगता है। <laughs> Yes, this is the place. है नहीं ऑसम? यहाँ से सीधे आगे ऊपर चले जाओ, बड़ा मज़ा आता है। करण का और कौशल का वेट करते हैं, पीछे रह गए। ये सीट मैं पहली बार यूज़ कर रहा हूँ, मतलब काफ़ी सालों से मेरे पास है और मलिका इसे यूज़ करती थी, मैंने कभी भी यूज़ नहीं करी, आज फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहा हूँ। देखो कैसी लगती है, कैसा होता है, क्या रिव्यू रहता है इसका। आने वाली जो भी वीडियो होगी उसमें बता दूंगा, या दिल्ली पहुंचने से पहले बता दूंगा कि कैसी है। मैं भी शायद मैं हटाई दूं तब तक। ये वाली टेबल बैठ के हमने आराम से खा लिया है, बड़ा अच्छा लगा, बातें बातें करी, थोड़ा लेट तो हो गया है। मैंने खाया बर्गर, मोमोज़, और बाकी सबने भी बर्गर ही खाया, किसी ने चीज़, मैंने खाया था एग बर्गर, बढ़िया था, बहुत अच्छा था। लास्ट टाइम जब खाया था मैंने तो टेस्ट काफ़ी अच्छा लगा था मुझे, इस बार ऐसा लगा मुझे जैसे और इम्प्रूव कर दिया है। तगड़ी लला मैं तगड़ी।
हम्म।
तो आगे एवेंजर पे कौशल के साथ जो लड़का बैठा हुआ है येलो टी शर्ट में, जो भाई बैठा हुआ है, हम उसका वेट कर रहे थे और राशन वगैरह तब तक हमने सारा ले लिया। एक्चुअल में हमारी जर्नी स्टार्ट होती है अब यहाँ से फॉर kausani. क्या बढ़िया घास वाले पहाड़ आ गए। एक बार मैं इस पे ऊपर चढ़ के जाके बैठा था, बड़ा मज़ा आया था, बहुत बढ़िया। जब मैं आया था मलिका थी, सचिन और रचना थे मेरे साथ, बहुत अच्छा लगा था। मतलब शेडो वगैरह रहती है, पेड़ रहता है और घास, और बिल्कुल साफ एकदम क्लीन, आराम से कितनी भी देर बैठो मज़ा ही आएगा, एक अलग ही पीस मिलता है। करण जो बाइक चला रहा है हिमालयन, वो बार बार बंद हो रही है। अब मुझे लगता है शायद उसकी रेस वगैरह जो है ना, उसकी सेटिंग की कुछ गड़बड़ है, क्योंकि जब वो रेस छोड़ देता है तब बंद होती है, अदरवाइज चलती रहती है। तो एक बार कहीं कुछ मैकेनिक दिखेगा बुलेट का तो उसको दिखा देंगे। उम्मीद तो यही है कि छोटी मोटी प्रॉब्लम हो, ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम ना हो। हमें इतना दूर जाना भी नहीं है और ये एरिया भी ऐसा नहीं है कि बहुत रिमोट एरिया हो और कुछ ऑप्शन ना हो या कुछ मिल ना पाए, मैकेनिक मिल जाएगा। अभी पॉजिटिव साइन ये है कि स्टार्ट हो रही है, चल रही है, सब कुछ सही है, बस बंद हो रही है। तो एज सच मेजर इशू मुझे लगता नहीं है कुछ। जगह बहुत सुंदर है यार, नदी वदी
पर गर्म है जगह, कोसी है इसका नाम, कोसी जगह।
अच्छी जगह। पीछे से बड़ी अच्छी व्यू नज़र आ रहा था, नदी, रोड और घास पूरा वैसा हो रखा था, एकदम साफ सुथरा सा ना।
हम्म। हम्म।
जब मैं लास्ट टाइम इस रूट से आया था ना, ये उससे भी ज़्यादा सुंदर लग रहा है आज।
हम्म।
मेरे को उस टाइम भी बहुत सुंदर लगा था ये रास्ता।
हम्म।
बस प्रॉब्लम यही है कि थोड़ा गर्म है, अदरवाइज बहुत सुंदर है। देख सामने कितनी अच्छी सीढ़ियाँ, आसमान आसमान नज़र आ रहा है, बड़ा अच्छे से बनाया हुआ है।
मैं तो पहली बार आ रहा हूँ।
मैं भी दूसरी बार ही आ रहा हूँ, बाकी उससे पहले कभी गलती से आ गया हूँ रात वात में तो ध्यान नहीं है।
में आया कि आगे आरटीओ साहब गए हुए तो हमने इसलिए हेलमेट लगा लिया।
कौन से? अच्छा, तो क्या क्या सामान लेकर आए हो तो बता दे।
वैसे सबको हेलमेट लगाना।
पर से लेंगे चावल वावल तो
हम
चावल लिए नहीं भी?
ना ना ऊपर से लेंगे।
तो अभी लंच कहाँ करेंगे?
कौन भोगेगा यार, दर्द हो गई।
अबे मैंने इससे पूछा था
मैंने इससे ये कह रहा लंच, मैंने कहा कोई लंच नहीं है सीधे।
भूख तो लगी है।
यार, मेरा मूड था लोध में बढ़िया डुबके भात बनते थे,
अरे यार मज़ा आ जाता pahadi.
और तुम आगे भाग रहे हो तो मैं क्या कर सकती हूँ?
हमने कहा सोमेश्वरी रुकेंगे हम।
बोल देता फोन में।
ये चला रहा था बाइक, मैं थोड़ा चला रहा था। ये साले ने हरामखोर यहीं पे छीनी है मैंने इससे बाइक, फिर भेल दर्द हो गई, दर्द के मारे हालत खराब हो गई।
लेकिन एक चीज़ है, वहाँ जंगल में जब जाए ना कैंप में, थोड़ा शांत हो, ट्रैक करने जाए कहीं पे जाएंगे थोड़ा देर घूमने के लिए शाम को पीने थोड़ा बिल्कुल शांत होके हल्ला गुल्ला ना करके, कि ये बरसात का समय है तो इस समय जानवर जितना भी है वो खुले में आया गायब।
अच्छा, तो शोर मचाने से क्या होता है?
हल्ला नहीं करना है, चुपचाप जाओगे
नहीं, शांति से जाओ ताकि मिल जाए,
दिख जाए
तभी तो उसमें वो करोगे तुम, कैप्चर हो पाएगा।
ताकि दिख जाए। समझ गया समझ गया।
हिरन विरन होंगे।
तेरे चक्कर में हरामखोर मैं घर में थपड़ी भात छोड़ के आया हूँ।
तेरी मेरा हाथ सूज रहा।
तो ये कैंप आपने बनाया कब है?
ये मैंने कोविड से पहले बनाया जस्ट।
20 से पहले।
बनाया क्या घोड़ा ने कब्जा रखा किसी का था, एक दिन रहने के लिए गया तब से आज मैं जा रहा हूँ, अब इसको भगाता हूँ ठीक है। अब से आप आइएगा तो उसका कैंप साहिब का नाम बदलता हूँ, के फ्रॉम यूके।
अभी तो हम बरसात में बंद कर देते हैं ना एक्चुअल में। आप जाओगे तो बिल्कुल ही इंटीरियर है,
वो ही चाहिए हमें।
अब इसका तो बुकिंग थी
बिल्कुल आप जाओगे ऐसे जंगल के बीचों बीच आपको कैंप मिलेगा।
और बाइक जाती है ना, बस बस।
हाँ, बाइक कार सभी जाती है।
एक वो रास्ते से दो दांत दराती ले लेना, काटते हुए भी तो चलेंगे घास घास हो रही होगी तो बरसातों में
नहीं ना, साथ में बंदी करते हैं कि जॉग हो जाती है, घास हो जाती है।
तो कह रहा हूँ दो दांत दो लेना, दराती काटते हुए चलेंगे उसको हम।
दराती यहाँ बहुत फेंकी रहते हैं, माता का मंदिर है वहाँ दराती चढ़ती है। ज़्यादा दिमाग भी मत हिलाना, अंदर बढ़िया वाली भी रखी है वहाँ।
1-1.5 घंटा लगेगा अब।
और हम जाए तो आधे घंटे में पहुँच जाएंगे।
नहीं नहीं, आराम आराम से जाएंगे।
अभी टाइम है काफ़ी हमारे पास ना। और अगर मैं अपने शब्दों में कहूँ तो ये एरिया बहुत ही ब्यूटीफुल है। अब देखो तीन चीज़ें होती हैं, अगर आप इस तरफ आते हो तो मैं ये बोलूँगा कि आप ये रूट कर लो। एक होता है अगर आप इस तरफ आते हो तो मैं बोलूँगा ये रूट रिकमेंडेड है, आप इसे करें। तीसरी चीज़ ये होती है अगर आप इस तरफ आते हो तो ये रूट ज़रूर करना, और स्पेशली अगर बारिश के बाद आते हो तो बहुत ही सुंदर लगेगा, बहुत ही अच्छा लगेगा, बहुत ही ग्रीन लगेगा, बहुत मज़ा आएगा। रोड भी बहुत अच्छी है, थोड़ा बहुत पैच तो होते ही हैं पहाड़ में थोड़े ख़राब बारिशों के बाद, लेकिन वैसे अगर देखा जाए तो बहुत सुंदर व्यूज़ हैं रास्ते में। कहने का मतलब यही है कि अगर आप इस तरफ आते हो तो ये रूट ज़रूर कोशिश करना, मेरी तरफ से मस्ट do है। मनी ये <laughs> अभी मनी बाइक चला रहा है, करण पीछे बैठा है। कुछ रह तो नहीं गया, कुछ खुला तो नहीं रह गया। चाबी मुझे लगता है चाबी मैंने पीछे ही छोड़ दी। नहीं पीछे तो नहीं है, चाबी होगी फिर मेरी पॉकेट में। मिल गई, पॉकेट में थी।
मिल गई?
हाँ मिल गई, चलते रहो तुम। Let's go. अभी जहाँ हम खड़े हुए थे वहाँ पे हमें खड़े होके मज़ा आ गया। बड़ी सारी इंफॉर्मेशन शेयर हुई और पता चला कि आगे कहीं पे आर्मी एरिया भी है जहाँ पे रिकॉर्डिंग करना अलाउड तो खैर नहीं होता है, लेकिन ज़्यादातर आर्मी वाले नहीं बोलते हैं, बट कभी कभी ऐसा हो जाता है कि कोई आर्मी वाला ऐसा होता है जो बोलता है कैमरा अलाउड नहीं है, डिलीट करो, फुटेज डिलीट करो। ऐसा मेरे साथ एक बार स्पीति में हो रखा है, मेरा कैमरा बंद था बट लगा हुआ था, बट क्योंकि वो आर्मी एरिया था मैंने वहाँ रिकॉर्डिंग नहीं की थी। तो कोई भी ऐसा आर्मी एरिया जो कि हमारे देश के लिए बहुत ही सेंसिटिव होता है, उसकी इंफॉर्मेशन वीडियो में रिकॉर्ड करके अपनी यूट्यूब वीडियोस के लिए कभी भी नहीं डालनी चाहिए। तो अभी हमारा प्लान है एक जगह कहीं पर रुक के खाना खाने का, उसके बाद जब मैं आगे बढ़ूंगा तो ये कैमरा निकाल के बैग में रख दूंगा। मे भी हो सकता है कि ये वाला कैमरा मैं लगाए रखूं क्योंकि ये मुझ पर ही फोकस करता है, ज़्यादा सराउंडिंग को रिकॉर्ड नहीं करता है। मैक्सिमम 80 to 85% ये मुझे रिकॉर्ड करेगा। बाकी let's see, वहाँ चलेंगे, जैसा होगा जैसा लगेगा मुझे मैं वैसा करूँगा, बट नेशनल सिक्योरिटी के साथ कोई खिलवाड़ नहीं। इधर खाने के लिए रुके ना?
हाँ।
ओके। क्या है, कौन सी चीज़?
चुड़कानी भात, चुड़कानी भट्ट की दाल होती ना, चुड़कानी
चुरकाड़ी, चुरकानी। अच्छा, और मैं नाम पहली बार सुन रहा हूँ तो वही खाऊंगा।
और मिक्स दाल की दाल, ब्लैक ब्लैक भट्ट जी ठहरे ब्लैक वाले।
भटकी दाल, अच्छा हाँ हाँ समझ गया समझ गया। <laughs> अरे हाँ यहाँ बैठेंगे यार,
हेलो, चुड़कानी भात कौन कौन है?
उधर सामान रखे रहे तो कोई दिक्कत तो नहीं है ना? यहाँ पीछे photography चल रही है। वैसे ये जगह भी ऐसी है कि यहाँ बैठ के खाना खाओ और ये पूरा सामने का नज़ारा ऐसा लग रहा है जैसे सीनरी लगा रखी हो। बिल्कुल नीचे नदी है और सामने का व्यू तो मैंने आपको दिखाई दिया। शाम का मौसम हो गया ना तो उस चक्कर में ज़्यादा ज़्यादा मज़ा आ रहा है इधर।
अरे कैमरा मेरे भाई खराब हो जाएगा।
अच्छा अच्छा, पेट खींच रखा है इतनी देर से।
बड़ी मुश्किल से।
सूर्या बैंड है आगे, यहाँ से 2 किलोमीटर आगे एक बैंड पड़ेगा, हेयरपिन बैंड, वहाँ से एक शॉर्ट रास्ता पैदल है जो कैंप को करीबन आपका अप्रॉक्स 6 किलोमीटर में आपको कैंप पहुँचा देता है।
ठीक है ठीक है, हाँ ठीक है ठीक है, ट्रैक करके, ठीक है
फिर एक ट्रैक करके एक रास्ता उससे आगे जाएंगे तो एक लेफ्ट हैंड में रोड कटती है काटली गांव को, वो रोड जाती है रुद्रधारी वाटरफॉल, और वहाँ से वाटरफॉल, हाँ उसमें जो हम आपको कल अगर होगा तो सुबह,
ठीक है। रुद्रधारी वाटरफॉल वो जो जंगल में है, जो मंदिर है अंदर जाके, मैं 3-4 बार गया हूँ वहाँ पे।
इस बार अभी चलेंगे तो अभी उसमें वाटर सबसे ज़्यादा दिखेगा।
अच्छा अच्छा ठीक है,
वहाँ से हमारा कैंप रहता है केवल 1.5 किलोमीटर।
पैदल रुद्रधारी से?
पैदल। तो रुद्रधारी मेरे कैंप से 2 से 2.5 किलोमीटर पैदल है।
अच्छा अच्छा ठीक है।
और अभी हम जो जाएंगे, अगर हम बाई रोड जाना है तो हमको kausani कैंट होते हुए 9 किलोमीटर का रूट अभी हमारा और रहेगा।
अच्छा, कैंट वही वाली जगह है जहाँ पे हेलमेट वगैरह से कैमरा मुझे हटाना पड़ेगा, है ना?
हाँ जी हाँ, वो थोड़ा सिग्नल कोर का है,
ठीक है। सिक्योरिटी या नेशनल सिक्योरिटी का मामला है तो थोड़ा सा सीक्रेट रखना भी चाहिए, लोकेशन बतानी भी नहीं चाहिए।
सिगरेट रखना नहीं।
हेलो हेलो,
खड़े मसाले हैं ही, खड़े मसाले भी हैं, तेल सरसों का तेल लाना पड़ेगा ना।
ओहो ये तो पालतू है। ओह बैठ गई। कैरी करते रहो, अच्छा लग रहा है।
और कॉफी भी तो है वहाँ रखी हुई, कॉफी है ना, हो गया कॉफी ले आऊँगा।
हट जा, हटना पड़ेगा। तो भाइयों खाना खाने में मज़ा आ गया, बट ये चीज़ ऐसी है जो हर जगह मिलती नहीं है, ये pahadi एरिया में ही आके मिलती है और आपको पता भी नहीं चलेगा कि किस जगह पे मिलेगी। बट हाँ, एक न्यूट्रिशन वैल्यू जो होती है ना वो बहुत अच्छी मिली इससे। शायद 2 दिन से मैंने ऐसा अच्छा खाना नहीं खाया जिसमें हर तरह के विटामिन हो, और इसे खा के मैं काफ़ी एनर्जेटिक भी फील कर रहा हूँ, मज़ा आ रहा है, अच्छा लग रहा है कि कुछ अच्छी चीज़ खाई है। मेरा स्टमक भी एकदम खुश सा हो गया। और सबसे लास्ट में जो हैप्पी एंडिंग होती है वो होती है मेरी चाय की कप से, तो वो भी मैंने पी ली, एकदम कड़क चाय, मीठी वाली, pahadi स्टाइल। nature भी क्या चीज़ है ना, ये देखो, पता नहीं इस कैमरे में कितना दिख रहा होगा, लेकिन सामने ऊपर बादल जो कि पहाड़ पे आए हुए हैं, फिर उसके बाद छोटा पहाड़, वहाँ पे मकान, और नीचे पूरा खेती जिस पे धूप पड़ रही है और एकदम शाइन कर रही है। और ये घूम फिर के मैं वहीं आ गया हूँ, मस्त लग रहा है एकदम मस्त। kausani 3 किलोमीटर रह गया बस।
अच्छा हाँ, तो कोई दुकान उकान आएगी, थोड़ा सामान लेना है, अंडे वंडे।
मैं यही बोलने आया था, यही बोलने आया था मैं, ऐसे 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 ऐसे। हाँ ये अच्छी लोकेशन है करण, ये
अच्छा,
चौराहे से लेफ्ट
यही था सुनीता पैराडाइज, यही था।
इसी रोड पे, उस तरफ तो वो है होटल uttarakhand, और इस तरफ सुनीता पैराडाइज है।
हम्म।
मस्त बादल, पहाड़, शेडोज, एक अच्छा सा व्यू क्रिएट कर रही है। ऐसा लग रहा है जैसे कोई कैलेंडर में होता ना, स्विट्जरलैंड india जैसा लगता है। भाई हम क्यों बोले कि india स्विट्जरलैंड जैसा है या india में जगह स्विट्जरलैंड जैसी है। स्विट्जरलैंड india जैसा है। कई जगह स्विट्जरलैंड की ऐसी है जो india की लोकेशन को मैच करती है। आ यार रॉन्ग वे जाके बना रहा हूँ मैं।
ये निकल गया सुनीता पैराडाइज।
अच्छा, तो राइट में तो लड़के बैठे थे।
हाँ हाँ, ये ज़रूर व्यू पॉइंट होगा।
इतने जोरदार आ रहे हैं यार, मजा आ गया भाई। क्लैरिटी बड़ी जोरदार आ रही है, इसमें नहीं दिख रहा उतना, लेकिन
अरे क्या। तो kausani के चौराहे से जब लेफ्ट लेते हैं और ये वाला जो व्यू पॉइंट आएगा, यहाँ से हमें जाना है ऊपर की तरफ। और इधर से भी जो लोकेशन है वो है अराउंड 5-6 किलोमीटर्स, तो I think बहुत मज़ा आने वाला है।
बंद कर दियो अब, रिकॉर्डिंग मत कर।
अरे हाँ यार, ओ बादल गरज रहे हैं काफ़ी। अगर बारिश वारिश हो गई तो मौसम बन जाएगा आज बहुत बढ़िया वाला। ऑसम अमेजिंग वंडरफुल लोकेशन यार, क्या क्या लोकेशन है।
कौशल की कल की गलती माफ है।
माफ है, मतलब अभी तो हम पहुंचे भी नहीं वहां पे, यहीं से माफ हो गई। अभी एक्चुअली आप पता नहीं आपने पुराना वाला वीडियो देखा है या नहीं देखा है, तो कल कौशल ने जो हमें प्रॉपर्टी कराई थी तो हम लोग बड़े गुस्सा हुए थे उस पर। तो आज जिस प्रॉपर्टी पे लेकर आया यार, वाह, टेंट वेंट होना चाहिए यहाँ पे करण,
हाँ टेंट है।
नहीं अपने पास टेंट वेंट होना चाहिए यहाँ पे, और लगाओ आराम से सो, आराम से बनाओ बनाओ कुछ,
अच्छा वैसे। हाँ हाँ हाँ।
कैंपिंग करने का मजा है यहाँ पे।
हम्म
यार कैसे ढूंढ कैसे लिए जगह, अपने जगह पहचान वाले <laughs> हमने कुछ अच्छे कर्म किए होंगे।
कल कल भुगते ना हम वो कर्म गिर रहे हैं इधर उधर, पता नहीं कहाँ जा रहे हैं।
<laughs> वो बैग का वजन इतना है, वो लुढ़क रहा है बैग, वो जैसे सही करता है ना उसको बाइक चली जाती है उधर को। छोटे गियर में रखियो।
पहले पे ही है मेरी तो।
उधर बारिश आ रही है लेफ्ट साइड में, बादल आ रहे हैं, राइट साइड में धूप आ रही है,
<laughs> हम बीच में हैं।
हम बीच में शेडो में।
अबे अबे कर क्या रही हैं?
हम भी तो वीडियो बनाएंगे आगे पीछे, हमारी तो वीडियो नहीं बना रहा कोई।
तेरी वीडियो इसमें बन रही है, सारी वीडियो बन रही है पूरे रास्ते इसमें।
अच्छा हमारी पीछे पीछे से बन
हाँ और क्या, सारी वीडियो बन रही है।
आप
यो आ रहा
<laughs> हाँ ऑन है।
भैया
कौन है ये
हाँ
एक जगह पर मैं बनाऊंगा
देखो
बता तो दे, तेरी गलती माफ हो गई है।
आपकी,
<laughs> वही बताएंगे वो।
लगा
हाँ बोलो, क्या बोल रहे हो?
एक जगह पे ना आगे कच्ची रोड पे ना मैं बनाऊंगा आपकी, मैं पहले निकल जाऊंगा ना, फिर आप बाद में आना।
हाँ ठीक है ठीक है, बता देना।
क्या कह रहे?
जब आपको हाथ से
हाँ बस बस बस, इशारा इशारा काफी है। <laughs> ठीक है ठीक है ठीक है।
मैं आपको रोक दूंगा, पर मैं बनाऊंगा वीडियो।
ठीक है।
ये गोवा जा रहे हैं, गोवा। <laughs>
क्या कह रहे? किस चीज़ का इशारा?
वो बोल रहा है आगे एक जगह कच्ची है, वहां पे मैं आगे निकल जाऊंगा, आपको हाथ से इशारा कर दूंगा, आप रुक जाना, मैं आपकी वीडियो बना दूंगा।
गिरते हुए
<laughs> यार क्या मस्त लोकेशन है यार,
एक ऑफ रोड अभी और है,
मजा आ गया, मजा आ गया, मजा।
ये आगे जो चढ़ाई पड़ेगी ना, है पहले मैं पार करूंगा और बाइक खड़ी करके आपकी वीडियो
हाँ हाँ ठीक है, मेरे को बस इशारा कर देना, यहाँ रुक जाओ।
आप बस यहाँ पर से जो डाउन पड़ेगा ना अगला, इसके एकदम चढ़ाई दिखेगी, आप डाउन पर रुक जाना, मैं पार करूंगा, मैं ऊपर रुक जाऊंगा ना।
ठीक है ठीक है ठीक है। ये है कुछ भयंकर सी लोकेशन, यहाँ से नीचे जाके मुझे ऊपर जाना है।
तेरे को उतार ही दूं है मनी? उतार दूं तेरे को?
वाह वाह है वाह। वैसे तो करण चढ़ जाएगी, ऐसा नहीं है चढ़ जाएगी, इतना कुछ नहीं है। आ गए आराम से। ये है डेंजरस सिचुएशन,
बारिश हो रही तो टफ हो जाता बेटा यहाँ से निकालना।
टफ हो जाता हाँ बारिश में।
मैंने तो डाल दी।
तो ये है यहाँ का पूरा माहौल जो अभी मैंने आपको दिखाया। और इस प्रॉपर्टी में 1 2 3 4 टेंट हैं।
समर्स में और मानसून में राइड करने के बाद नहाना बहुत ज़रूरी हो जाता है, तो मैं नहा लिया। नहा के काफ़ी हल्का फील हो रहा है क्योंकि पूरी बॉडी जलेबी जैसी हो रखी थी। और अभी हमारे रूम में हो रही है सेटिंग। भैया एक नीचे गद्दा बिछा रहे हैं और दो बेड यहाँ पर हैं और एक रूम उधर भी है भैया। ये प्रॉपर्टी अभी सिर्फ हमारे लिए ओपन हुई है क्योंकि यहाँ पे अभी कोई भी नहीं आता है। अक्टूबर तक यहाँ पे बुकिंग नहीं होगी, मे बी सितंबर में स्टार्ट हो जाए। तो इसीलिए सब कुछ ऐसे ही था, बंद था, कुछ भी अरेंजमेंट नहीं था। हम लोग सारा राशन लेकर आए हैं और अब यहाँ रुकेंगे, एंजॉय करेंगे। कहाँ बैठते हैं, क्या करते हैं। मैं चप्पल पहन के आ जाऊँ, है ना?
हाँ हाँ यहाँ
सारे लोगों का बैठने का अरेंजमेंट। और बारिश की आवाज़ सुनाई दे रही है, पता नहीं, लेकिन यहाँ पे हल्की हल्की बारिश हो रही है। जब से शाम से आया बारिश हो रही है और थोड़े थोड़े बादल भी हो रहे हैं, तो एकदम हेवनली माहौल बना हुआ है।
तो ये देखिए सर, ये हमारा ये पंच नमकीन 1 2 3 4 5, इसको बोलते हैं पीनट।
<laughs>
ये है पीनट के ऊपर चढ़ा हुआ खोल, ये है मिक्सचर, ये है नट क्रैकर और ये है खट्टा मीठा।
खोल।
ये जो खट्टा मीठा है ये यहाँ के मालिक पीते हैं, खाते हैं। ये हमारे प्रशांत जी हैं, ये खाते हैं यहाँ के खट्टा मीठा। थोड़े खट्टे मीठे टाइप के हैं, थोड़ा इनका nature जो है खट्टा मीठा टाइप का है।
अच्छा।
बाकी ये आज के शेफ हमारे हैं प्रशांत जी, प्रशांत साजी, जो कि पानी में मटन बनाने वाले हैं तेल के अलग।
ये प्रशांत भाई थोड़ी बना रहे हैं, तो वो बना रहे हैं ना यहाँ के।
ये प्रशांत जी बना रहे हैं।
आप ही बना रहे हो?
अरे यही तो, ये मालिक भी हैं और ये शेफ भी है।
चलो, शेफ भी है, बनना पड़ता है भाई, बनना पड़ता है।
आपको वीडियो के हिसाब से हमें शेफ कहना पड़ रहा है, नहीं तो आप अपने हिसाब से समझ सकते हैं ये क्या है हमारे लिए। तो हम थोड़ा सा
<laughs> ये प्रशांत भाई एकदम बढ़िया आदमी है, एकदम मस्त टाइप के, और ऐसी प्रॉपर्टी में लेकर आया है जो कि प्रॉपर्टी बंद पड़ी हुई है।
और ऐसे ही छुपे रहते हैं ये थोड़ा सा। हाँ, अभी आजकल थोड़ी सी बरसात के कारण बंद पड़ी हुई है।
और तो एक तरीके से यार हमारे लिए हमारी इम्पोर्टेंस है कुछ।
हाँ, तो ये ऋषि भाई आए हुए हैं हमारी दिल्ली से, तो इसलिए ये इन्होंने ऐसा कष्ट किया।
<laughs>
ये भी अपना छोटा भाई है, ऐसी बड़ी बात नहीं, वैसे ही बड़ा भाई है लेकिन मैं इसको छोटा ही मानता हूँ। मतलब हाँ, वैसे ही मेरा बड़ा भाई है लेकिन इसको मैं छोटा ही मानता हूँ क्योंकि ये थोड़ा खट्टा मीठा है, तो इसलिए मैं इसको छोटा ही मानता हूँ।
बड़ा भाई है, छोटा मानता है। <laughs>
बाकी हमारे अब टाइम हो गया है, ये लगे हुए हैं चार, जब चार क्यों नहीं, 1 2 3 4 5, 5 ग्लास हैं ये हैं।
वो नहीं दिखाऊंगा मैं, वो कटेगा। हाँ चलो ग्लास दे दो।
अच्छा, तो सॉरी, ये जो बन रहा है ये पालक पनीर, देखिए रेसिपी पालक पनीर की है।
पालक कहाँ आ रही है अभी इस मौसम में?
ये प्रशांत जी के उसमें बनती है।
<laughs>
ये देखिए पीछे से क्या बोलते हैं उसे, वो जो होता है, हाँ, वो उसको क्या बोलते हैं यार, जहाँ सब्जी उगती है, वो पॉली हाउस।
सही में, सही में। <laughs>
ये देखिए पीछे प्रशांत जी का पॉली हाउस दिखाइए, पीछे को पॉली हाउस दिखाइए।
पॉली हाउस।
ये बन रहा है वो।
अबे टेंट है, ये टेंट है।
अरे पॉली हाउस में
<laughs>
मैं नहीं तो कह रहा मेरी बुद्धि ना आए।
मशरूम और पालक वगैरह हैं जो अभी इसमें डलेंगे।
ये प्रशांत भाई ज्यादा मजे नहीं लेता तुमसे?
ये भैया इसकी आदत ही ऐसी खराब है ना,
ये बड़ा भाई है, मजे नहीं लेंगे किससे लेंगे यार, दुश्मनों से थोड़ा मजे लेंगे, भाई लोगों से तो मजे लेता आदमी।
<laughs> नहीं यार, तू मेरे चैनल पे बहुत जरूरी है यार,
मैं जरूरी
थोड़ा खर्चीला है तू <laughs> हमारे लिए,
ज्यादा ज्यादा
मेरे आप
लेकिन उससे ज्यादा करके दे रहा है।
थोड़ा सा मेरे को ये स्मूथनिंग कराइए मेरे बालों की, थोड़ा सा मेरे बियर्ड के लिए आप वो बियर्डो वाला जो आता है वो करवाइए, और
<laughs> हाँ, एक मेकअप मैन भी रखूं। हाँ,
नेटवर्क कम हो रहा होगा।
फिर आप देखिए कैसा लगता हूँ मैं, एकदम बिल्कुल रणबीर कपूर जैसा।
फॉग आ गया, फॉग आ गया ना।
सबसे बेस्ट बताऊं, एक ट्रेडमिल खरीद ले, सब अपने आप हो जाएगा।
ट्रेडमिल वाला नहीं, चेयर्स ट्रेड।
<laughs> वेदर पूरा फॉगी हो गया यार, मस्त एकदम।
तो यहाँ पे कुछ जानवर वगैरह का खतरा नहीं है?
नहीं भैया, यहाँ पर जानवरों का ऐसा खतरा रहता नहीं है, इंसानों को नहीं है।
इंसानों को नहीं है, जानवरों को जानवरों से है।
जानवर है लेकिन जानवर है।
हाँ, वाइल्ड लाइफ यहाँ भरपूर है, कोई भी यहाँ अगर आना चाहे।
हाँ। हम्म
बाकी nature, मदर nature का है कि भैया वो दिखाना चाहती है अपने रूप या नहीं दिखाना चाहती है। होने को कितने लोग यहाँ ऐसा कि विंटर में भी आए हैं।
हम्म।
एक्चुअली कितने हमारे दोस्त हैं जो कितने बार आ चुके हैं, कितने बार ट्राई कर चुके हैं। जब जब वो आते हैं तो शायद वेदर ख़राब होता है, उनको सनसेट भी नहीं दिखता है। और कोई किस्मत वाला ऐसा होता है कि हमारे एक सऊदी से आए थे सैनी जी, उनको एक ही दिन में लगभग लगभग जंगल की पूरी की पूरी वाइल्ड लाइफ दिख गई थी।
किस्मत, टूरिस्ट अपनी किस्मत खुद लेके आता है।
किस्मत। हाँ, जितना हमारे गाइडेंस को फॉलो करोगे, जितना आप हमारे कहे अनुसार चलोगे, कुछ ना कुछ दिखने का चांस रहता है, एंजॉय भी करोगे।
एंजॉय भी करोगे,
जितना आप जंगल में शांत होकर चले, बिना हल्ला गुल्ला किए, तो आपको चांस होता है कि आपको मुंह के सामने भी जानवर दिख जाए।
दिख जाएगा।
और ना किस्मत नहीं है, आपको जंगल में, बीच जंगल में बैठा दिया जाएगा तो भी आपकी किस्मत नहीं है तो आपको कुछ भी नहीं दिखेगा। ये मानिए अगर जितना जोर का हल्ला भी यहाँ चल रहा है, इतने हल्ले में कम से कम 2-3 किलोमीटर के रेडियस से जानवर गायब हो चुके
गोविंद गोविंद ना।
और इसके अलावा मुझे बताओ कि यहाँ आने का बेस्ट टाइम क्या रहेगा?
हैं। यहाँ आप आइए अक्टूबर से मार्च के बीच,
अच्छा, मैं अपनी पर्सनल राय आपको बताऊं कि मैं अगर यहाँ आऊँगा ना तो मैं ये जो मुझे यहाँ दिख रहा है मैं उसके लिए आऊँगा, मैं हिमालय देखने के लिए नहीं आऊँगा। हिमालय तो यहाँ पे आते वक्त ये आगे पीछे ना बहुत जगह दिख जाता है, लेकिन ये जो प्रॉपर्टी है ना, जो nature के बीच में बैठने का जो मज़ा है ना, वो यहाँ से या कहीं से इतने किलोमीटर दूर का हिमालय देखने का नहीं है।
लेकिन यहाँ, हाँ ये तो आपने सही कहा,
वो यहाँ पे बैठ के खाने का, ये बॉन फायर करने का, और ये घास वगैरह, ये जंगल में घूमने का, थोड़ा सा ऊपर पहाड़ पे चढ़ने का, वहाँ चल इधर उधर मतलब चले जाओ थोड़ा बहुत, उसका जो मज़ा है। और जो रास्ता था, कितना सुंदर रास्ता था जो जहाँ पे।
क्योंकि जो आपके लिए,
प्रशांत भाई, ये तो पक्का है कि इस प्रॉपर्टी में मेरा अब आना जाना कुछ सालों के लिए तो लगा रहेगा।
गर्मा किसी
आप हमेशा के लिए आइए, हम
मैं हमेशा का नहीं कह सकता, लेकिन कुछ सालों तक लगा रहेगा, क्योंकि मेरा दिल शायद भरेगा नहीं इतनी जल्दी इस प्रॉपर्टी से। जोक आ गई यहाँ पे, जोक वगैरह भी है घास में,
नहीं नहीं अभी नहीं, नहीं उस वाले अगर आप उसको पार करो, उस घास में जाओगे ना, इस वाली घास पे नहीं है, इधर से उधर को जाओगे है, तो छोटी घास है ना, इसमें धूप लगते ही गायब।
गायब हो जाती है।
प्रशांत जी यहाँ पे लीच थेरेपी किस समय मिल जाती है? ये बरसातों के टाइम पे Leech therapy.
कौन सी थेरेपी? Leech. Leech मतलब जोंक जो चिपक जाती है, खून चूसती है।
लेकिन वो ये लीचें नहीं होती हैं, वो दूसरी आसाम से आई हुई लीचें होती हैं, इनका थेरेपी में यूज़ किया जाता है, क्योंकि उनका सक्शन पावर इन लीचों से बहुत ज़्यादा होता है, वो आपकी बंद की भी नसों को भी खोल देती है।
अच्छा, तो इनके कहने का मतलब यह है कि ये लीच वो लीच नहीं है, ये लीच लीच है।
ये लीच नीच है,
हाँ, ये लीच बड़ी नीच है, वाली लीच बहुत अच्छी है। ये कहने का मतलब इनका ये है, वो लीच आसाम से आती है और वो आसाम में ही बनती है।
उसका ना एक्चुअल में उस जो वाली लीच है उसका उतना साइड इफेक्ट नहीं होता। वो थेरेपी के लिए जो किसी उंगली कट गई तो दोबारा ज्वाइन करते हैं थेरेपी से, तो उसको यहाँ पर लगा के सक्शन करके वो ब्लड प्रॉपर ब्लैक ब्लड
ब्लैक ब्लड निकल
वो वाली लीच होती है ना जिसकी बॉडी के नीचे पूरा वो रहता है,
नहीं मतलब
चपटा
चपटा रहता है, जो पूरी बॉडी से खून चूसती है।
वो कम से कम आपकी 1.5 से 2 इंच की लीच होती है।
हाँ, वो लंबी होती है। मैंने वही देखी है, ये मैंने दूसरी बार देखी है आज, वरना मैंने ये कभी देखी भी नहीं थी, जो ऐसे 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 चल रही है जो।
ये लीच अगर आपके लगती है कुछ लीच
सोना पानी।
अच्छा, वो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कैसे करते हैं वो बता देना।
हमारे ऋषि भाई का चैनल है roadster rishi, ठीक है।
हाँ, roadster.
Roadster.
Roster Rishi.
हाँ इतना तो खुद भी समझेंगे क्या, हम रोड सीट नहीं बताऊंगा इनको। रोड स्टर डालो आ जाएगा उसमें, रोड स्टर।
Roadster.
बाकी आप फॉलो करें।
यहाँ ना
ये भाई हमारा मजाक ही है, ये जानबूझ के करता है ये सब चीज़ें, तो चलो कोई बात नहीं, फिर भी लाइक और कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। बाकी जैसा भी होता है, जो भी होता है, कुछ इंटरेस्टिंग होगा तो दिखाता रहूँगा, अदरवाइज मिलते हैं सीधे सुबह।